हाय फ्रेंड, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और इसको हम बोल सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल और एम एस एक्सेल। तो इसकी हमने प्रीवियस वीडियोस में, हम प्रीवियस लेक्चर में इसकी जो थ्योरी थी वो पार्ट देखा था। आज हम देखेंगे न्यूमेरिकल और मतलब कि इसके MCQ multiple choice question जो बेस्ड हैं आपकी प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर वगैरह पर। तो ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अगर अ, मतलब मैंने ये प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर से लिए हुए हैं तो आप लोगों को ये पूरे जो क्वेश्चन है वो लगाने हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी लिंक भी दे दूँगी इस पीडीएफ की, तो आप इसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन कि एम एस एक्सेल को किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे हम बात करें एम एस एक्सेल को तो किस नाम से जाना जाता है यहाँ पर, तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, आपको जो सही है उसको बताना है। तो यहाँ पे क्या होगा, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम यहाँ पर, ठीक है, या फिर प्रेजेंटेशन, स्प्रेडशीट प्रोग्राम, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो एम एस एक्सेल को किस नाम से जाना जाता है, तो वो यहाँ पर है स्प्रेडशीट प्रोग्राम, ठीक है। इसको दूसरा नाम है इसका, इसको स्प्रेडशीट प्रोग्राम बोलते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था इसमें जो आ, मतलब कि सीट्स के फॉर्म में जो है वो सारा इसमें डाटा अवेलेबल रहता है। जो भी हमें डाटा फीड करना होता है वो सारा हम टेबल के फॉर्म में करते हैं और पूरा इसमें जो भी आपको विंडो दिखाई देगी, आपको स्क्रीन, वो सारी किसके फॉर्म में होगी, उसमें सीट्स के फॉर्म में रहती है, ठीक। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करें तो यहाँ है सेकंड नंबर क्वेश्चन कि किसी वर्कशीट के प्रथम सेल का सेल एड्रेस होगा। तो ये भी मैंने आपको बताया था कि कोई भी वर्कशीट है उसका जो प्रथम सेल है, देखिए आप यहाँ पे जो ये इस टाइप की विंडो जो यहाँ पे ये बनी रहती है, ये इस फॉर्म में आपकी एक पूरी सीट बनी रहती है। तो यहाँ पे क्या लिखा रहता है, ए बी सी डी, ये कॉलम्स रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो रो है उनका नंबर वन टू थ्री फोर इस टाइप से दिया रहता है। तो वो पूछ रहा है कि किसी वर्कशीट में प्रथम सेल, तो प्रथम सेल क्या हो गया, ये हमारे छोटे छोटे बॉक्स हैं, ये क्या है, सेल हैं। जितने भी ये जो रेक्टेंगल आयत के फॉर्म में ये सारे हमारे क्या है, सेल हैं, ठीक है, इनको सेल बोलते हैं। तो प्रथम किसी वर्कशीट में प्रथम सेल का सेल एड्रेस, तो प्रथम सेल कौन सा हुआ, ये वाला, तो इसका सेल एड्रेस क्या होगा, कॉलम में अगर हम जाएं तो ए है और रो में जाएं तो वन है, तो क्या हो गया ए वन। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी देखिए आप, ये क्या हो गया ए वन। तो ये हमारे प्रथम सेल का सेल एड्रेस हो जाएगा। इस टाइप से इसको करना था, ठीक है। अब यहाँ पे हम थर्ड नंबर की बात करें तो थर्ड यहाँ पर है, इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप चाहे तो प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर वगैरह उठाकर देखना जो भी आपने दिए हैं, अगर उसमें एम एस एक्सेल वगैरह से जो क्वेश्चन है वो आए हुए हैं आपके, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से, तो एक ना एक क्वेश्चन इस टाइप के आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन की बात करें कि किसी वर्कशीट का अंतिम सेल एड्रेस होता है, तो कोई भी जो वर्कशीट हो उसका जो अंतिम सेल एड्रेस होगा वो कितना होगा। तो मैंने आपको इसमें जो है वो बताया था कि आपकी जो वर्कशीट होती है उसका जो सेल होते हैं उसमें वो कितने होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें है ना, तो वो कितने होंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे होंगे sixty five thousand five hundred thirty six. और एन यहाँ पे क्या है, नंबर है किसी वर्कशीट का अंतिम सेल एड्रेस। तो जो रहता है वो क्या होगा यहाँ पर, आप सिंपली अगर आपसे पूछे तो आप sixty five thousand five hundred thirty six भी लिख सकते हैं। बाकी एन इसके साथ जो वर्ड है वो इसलिए जुड़ा हुआ है क्योंकि ये जो टर्म है वो एन लास्ट में अगर आप देखेंगे तो जो सेल एड्रेस रहेगा, अगर आप जैसे ऐसे रो में देखेंगे जो ए बी सी डी ऐसे करके जाती हैं तो आप देखेंगे जो एन टर्म आएगा तो वो इसमें रहेगा लास्ट में, और उसके साथ जो ये जो आपकी कॉलम है उसके साथ में अगर आप देखेंगे तो जो अंतिम सेल एड्रेस होगा वो यहाँ से आप देखेंगे तो एन के पहले भी कुछ रहेगा, और यहाँ से देखेंगे आप तो यहाँ से क्या होगा, जो आपकी रो होंगी वो sixty five thousand five hundred thirty six total होंगी, ठीक है, पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस। तो इस टाइप से इसको ये जो आंसर होगा वो एन पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस हो जाएगा, या सिंपली अगर आपको ये टर्म नहीं लिखे हैं तो सिंपली आपको पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस बताना है कि इसमें क्या होंगी। अगर आपसे पूछते हैं कि कितने जो हैं वो यहाँ पे कितने रोज़ होती हैं आपकी, ठीक है, तो ये आपको इसमें बता देना है। अब यहाँ पे हम आगे बात करें तो निम्न में से कौन सी ग्राफिकल फाइल नहीं है, तो ग्राफिकल फाइल कौन सी नहीं है यहाँ पर, तो अब आपको यहाँ पे बताना है कि ग्राफिकल फाइल नहीं है। तो आपको ग्राफिकल फाइल पता है ना क्या होती है, डॉट जी आई एफ होती है, dot B M P, dot J P G, ये सारी क्या है ग्राफिकल फाइल है। लेकिन डॉट टी एक्स टी जो है वो ग्राफिकल फाइल नहीं है क्योंकि ये टेक्स्ट के फॉर्म में रहती है कोई, ठीक है, ग्राफ्स के फॉर्म में नहीं। अब यहाँ पे अगर हम बात करें फिफ्थ नंबर क्वेश्चन की, तो एक्सेल में वर्कशीट के समूह को क्या कहा जाता है। तो एक्सेल में जो वर्कशीट होती है उनके समूह को हम क्या कहते हैं, तो हमने यहाँ पर पढ़ा था क्या बोलते हैं उनको, वर्कबुक, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है, कि एक्सेल में जो वर्कशीट्स रहती हैं अगर उनको जोड़ा जाए, बहुत सारी वर्कशीट का यूज़ हम करें एक से ज़्यादा, तो उनको क्या बोलेंगे हम, वर्कबुक। अब यहाँ पे देखते हैं कि ग्राफिक कार्यों को करने के लिए आवश्यक है, तो जो हम ग्राफिक कार्य करते हैं, अगर हमें ग्राफिक कार्य करना है तो उनके लिए कौन सा जो है वो आवश्यक होगा, तो यहाँ पे जो है mini computer, mini computer graphic कार्यों को करने के लिए आवश्यक होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो सेवेंथ नंबर क्वेश्चन की, तो यहाँ पर है कि एम एस एक्सेल में फॉर्मूला हमेशा ब्लैंक से प्रारंभ होता है। तो मैंने आपको बताया था कि जो फॉर्मूला वगैरह हम यूज़ करते हैं वो हमेशा किससे स्टार्ट होते हैं, इक्वल से। हम जब भी इक्वल लगाते हैं उसके बाद हम लिखेंगे जैसे इक्वल सम, फिर हम लिखते हैं यहाँ पर जो भी हमारे नंबर है कि N one N two N three इस टाइप से। तो आपको जो है इसमें क्या करना है कि एम एस एक्सेल में जो फॉर्मूला स्टार्ट होगा वो हमेशा किससे शुरू होगा, इक्वल से, तो ये याद रखना, ठीक है।
ये भी पूछ लिया जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे ये है कि निम्न में से स्प्रेडशीट का प्रकार है, तो जो स्प्रेडशीट होती हैं उनका प्रकार क्या है निम्न में से। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो स्प्रेडशीट का प्रकार जो होगा वो कौन सा होगा, यहाँ पर एम एस एक्सेल होगा। तो जो ऑप्शन नंबर बी है ये होगा, ठीक है। स्प्रेडशीट फिर इसमें है लोट्स वन टू थ्री या सॉफ्ट कैल्क और उपयुक्त सभी। तो जो आपका एट्थ नंबर क्वेश्चन है इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका क्या होगा, यहाँ पर उपयुक्त सभी होगा, क्योंकि जो स्प्रेडशीट के प्रकार हैं उनको लोट्स वन टू थ्री और सॉफ्ट कैल्क भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी स्प्रेडशीट के प्रकार हैं, ठीक है। अब यहाँ पर है नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कि एक्सेल में सेल का प्रारूप बदलने का कार्य होता है। तो एक्सेल में, एम एस एक्सेल में जो सेल का अगर हमें जो प्रारूप बदलना है तो हम कहाँ पर जाएंगे, तो हम फॉर्मेट मेन्यू का यूज़ करते हैं, फॉर्मेट मेन्यू से इसे बदल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आगे हम बात करें कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है, तो जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है वो क्या है, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक प्रकार की क्या है, स्प्रेडशीट होती है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है वर्क वर्कशीट, साधारण पेपर और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे सूटेबल आंसर क्या है आपका, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या है, तो एक टाइप की स्प्रेडशीट है। अब यहाँ पे आगे बात करें हम कि एक्सेल में डाटा को निश्चित क्रम में सॉर्ट किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है इसमें, तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो वो है यहाँ पर एडिट मेन्यू, ठीक है। एडिट मेन्यू से हम क्या कर सकते हैं, जो एक्सेल में डाटा है उसको सुनिश्चित कर सकते हैं, ठीक है, एडिट कर सकते हैं और जो भी चेंज वगैरह हमें करना है वो कर सकते हैं हम इसमें, ठीक है। तो आप लोग जो है वो अपने लैपटॉप पीसी वगैरह में आप ओपन करके देखना एक्सेल, और उसमें ये सारे मेन्यू वगैरह आप चेक करना, एडिट मेन्यू, फाइल मेन्यू, ठीक है, ये सारे, और फिर उनमें देखना कि ये जो आ, मैं क्वेश्चंस बता रही हूँ इस टाइप से आप चेक करना उसमें कि आपको अवेलेबल वहाँ पर हैं या नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ट्वेल्थ नंबर की बात करें तो यहाँ पे है किसी पंक्ति तथा कॉलम के प्रतिच्छेदन को कहते हैं। तो जो किसी पंक्ति और कॉलम होती है, ठीक है, तो उनके प्रतिच्छेदन को क्या कहते हैं, तो सिंपली यहाँ पर हम क्या बोलेंगे उनको, सेल। ये हिंदी में है, जैसे मैंने बताया था पंक्ति और, और कॉलम, तो कॉलम आपकी ये खड़ी जो लाइन है वो हो गई और पंक्ति आपकी ये हो गई रो, ठीक है। तो इनका जो प्रतिच्छेदन है रो मतलब कॉलम और रो का, तो इनको क्या बोलेंगे हम, क्या बोलेंगे इनको, सेल बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस टाइप की जो क्वेश्चन है ये सेल वाले बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, या तो सेल एड्रेस नेम पूछ लेंगे या फिर आपसे रो और कॉलम को पूछ लेंगे क्या बोलते हैं कॉम्बिनेशन को इनके, तो इस टाइप से ये जरूर याद रखना आप, ठीक है। अब यहाँ पर है थर्टींथ नंबर क्वेश्चन कि ऐप एक्सेल एप्लीकेशन विंडो में सबसे ऊपर होता है, तो जो एक्सेल एप्लीकेशन विंडो है उसमें सबसे ऊपर क्या होता है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि क्या हुआ सबसे ऊपर टाइटल बार। जैसे ही आप जो विंडो है सपोज ये है तो एक्सेल की विंडो है, तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो रहता है वो क्या रहता है, टाइटल बार। यहाँ पे लिखा रहता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बुक वन, जब आप पहली बार उसे कोई भी बुक ओपन करते हैं, ठीक है, बुक वन। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, टाइटल बार का जो नेम है वो भी आप चेंज कर सकते हैं। जब आप यहाँ पर जाते हैं सेव एज, तो आप वहाँ पर जाकर जो फाइल का नेम है वहाँ पर अगर आप फाइल नेम डालकर सेव करते हैं तो उसमें आपका जो फाइल का नेम है वो जो भी आप चेंज करेंगे वो आ जाएगा। तो सबसे ऊपर यहाँ पे हमेशा आप किसी भी विंडो को ओपन करेंगे, चाहे वो एम एस ऑफिस हो, एक्सेल हो, वर्ड हो, पावर पॉइंट हो, तो उसमें सबसे ऊपर जो भी रहेगा वो आपका क्या रहेगा, यहाँ पर टाइटल बार रहेगा। तो ये आप सभी के लिए नोट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे वही पूछा है उसने एक्सेल एप्लीकेशन, लेकिन आपको माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन के लिए भी ये चीज़ याद रखनी है, विंडो, पावर पॉइंट, एक्सेस सभी के लिए, ठीक है। अब फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर क्या है, वर्क सीट की एक सेल में अधिकतम कितने कैरेक्टर रख सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि जो वर्क सीट होती है हमारी उसकी एक सेल में, जो एक सेल ये होता है, इसका एक जो सेल होगा, इस एक सेल में हम कितने कैरेक्टर टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे नंबर ही हो, कोई नंबर टाइप कर सकते हैं, नंबर, वर्ड, है ना। तो इस टाइप से हम इसमें कितने कैरेक्टर जो हैं वो टाइप कर सकते हैं। तो इसमें जो होगा वो है two fifty six, option number C. आप इसमें दो सौ छप्पन कैरेक्टर टाइप कर सकते हैं एक सेल के अंदर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर है कि शीघ्रता से फॉर्मेटिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो शीघ्रता से फॉर्मेटिंग करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पर जो है वो है option number first, formatting tool का, ठीक है। फॉर्मेटिंग टूल का हम यूज़ करते हैं, फॉर्मेटिंग टूल बार का यूज़ करते हैं किसके लिए, शीघ्रता से फॉर्मेटिंग करने के लिए। अब आगे हम बात करते हैं इनमें सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन की कि वर्क सीट में हाइपर लिंक ऐड करने की शॉर्ट ट्रिक क्या है। तो वर्क सीट में हाइपर लिंक ऐड जब हम करते हैं तो उसकी शॉर्ट ट्रिक क्या है, तो वो मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे जो होगी वो होगी कंट्रोल प्लस के, ठीक है। जैसे जो वर्कशीट है उसमें अगर हमें किसी भी सेल में जैसे कोई भी हाइपर लिंक ऐड करनी है कि जैसे कोई उस पर अगर क्लिक करे तो वो लिंक खुल जाए, जैसे हम जीमेल आईडी वगैरह डाल देते हैं किसी की, तो डायरेक्ट हम उस पर अगर क्लिक करते हैं तो ईमेल आईडी पर हम पहुंच जाते हैं उस बंदे की, ठीक है। जैसे ये पूरी एक चार्ट है, इसमें ये जो है ये हमारे पास यहाँ पे सेल है। अब हम किसी बंदे का यहाँ पे नेम डालेंगे, ठीक है, फिर यहाँ पे उसका परमानेंट एड्रेस डालें, यहाँ पे उसकी जो मतलब कि सैलरी वगैरह है मंथली वो यहाँ पर हम डाल दें, फिर यहाँ पे हम लास्ट में उसका जीमेल आईडी डाल दें या यहाँ हम उसकी जीमेल डाल दें, उसके बाद उसकी जो सैलरी स्ट्रक्चर है वो डालें। तो यहाँ उसके अगर हमें जैसे उसे कोई मैसेज भेजना है या जैसे स्टूडेंट की फीस चार्ट वगैरह का बना हुआ है तो उसका साथ में एड्रेस वगैरह भी लिखा हुआ है और जीमेल हम यहाँ लिख देंगे, ताकि जब हमें कभी भी उसे मैसेज भेजना हो या फीस अगर ड्यू वगैरह है उससे रिलेटेड कोई उसे डाटा सेंड करना हो तो हम सिंपली उसकी जीमेल पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट जीमेल खुल जाएगी और फिर हम वहाँ से डाटा सेंड कर देंगे, ठीक है। तो इसलिए इसका जो ऑप्शन है वो क्या होगा, कंट्रोल प्लस के हो जाएगा, ठीक है। इससे आप क्या करेंगे, वर्कशीट में हाइपरलिंक ऐड कर सकते हैं, उसकी ये शॉर्ट ट्रिक है। तो आपके सामने एक, ठीक है, वो खुल जाएगा एक बॉक्स टाइप, उस पर से आप सिलेक्ट करके कर सकते हैं इसको। तो आप लोग देखना अपने जो मतलब कि लैपटॉप पीसी वगैरह पर करके इसको, ठीक है, एक्सेल को ओपन करके। अब यहाँ पे सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, रो और कॉलम के कॉमन बिंदु को कहते हैं। ये देखिए फिर से आगे कि रो और कॉलम, रो और कॉलम के जो कॉमन बिंदु होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो उनको हम क्या बोलेंगे यहाँ पर, सेल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे आगे हम बात करें कि एक्सेल फाइल का डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या होता है, तो जो एक्सेल फाइल है उसका जो डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन होगा वो क्या होगा, ये आप ज़रूर याद रख लेना। तो वो क्या होगा, डॉट एक्स एल एस। जब भी आप जैसे जो एक्सेल में आपने कोई भी फाइल बनाई है, कोई जो आपने यहाँ पे वर्कशीट तैयार करी है, ठीक है, कोई भी जो चार्ट या टेबल तैयार करी है उसको आपको सेव करना है, तो आप जब उसे सेव करेंगे तो जो फाइल का एक्सटेंशन लिखाएगा वो लिखाएगा यहाँ पर डॉट एक्स एल एस, ठीक है। इसमें कैपिटल स्मॉल लेटर कोई भी हो सकते हैं, ठीक। तो डॉट एक्स एल एस में ये जो फाइल एक्सटेंशन है इसका मतलब कि जब भी आप सेव वगैरह करते हैं तो इसमें ये होगा, ठीक है। आप देखेंगे उसमें लिखा रहेगा dot X L S by default आपके पास आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखें नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, तो रेंज जी टू से एम टू तक के लिए सेल रेफरेंस होगा। अब देखिए यहाँ पे इसने पूछा है कि जी टू से एम ट्वेल्व तक के लिए सेल रेफरेंस, अगर जैसे हमें जी टू से एम ट्वेल्व तक का सपोज नंबर्स हैं जो जी टू से एम ट्वेल्व तक के सेल, उसके लिए अगर हमें उसमें सपोज ऐड करना है या उनके फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करना है तो हम इसको कैसे लिखेंगे। सपोज हमें सम करना है तो हम क्या लिखेंगे, इक्वल सम, और फिर हमें जी टू से एम ट्वेल्व तक के जो है टेबल में वो उनको करना है, ठीक है ना। तो हम इनको कैसे करेंगे, यहाँ पे मान लो जी टू है और यहाँ पे एम ट्वेल्व है, तो हम इनके नंबर्स को हमें पूरा ऐड करना है, तो हम कैसे करेंगे इनको जी टू से एम ट्वेल्व तक। तो सिंपली आपको क्या करना होगा, जैसे आपने लिखा इक्वल सम, सम मुझे करना है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर बॉक्स में जी टू और यहाँ पे लिखेंगे कॉलन और एम ट्वेल्व, ठीक है। तो इस टाइप से हम करेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। जैसे आपको यहाँ पे अगर सम नहीं करना है, प्रोडक्ट करना है, तो आप यहाँ पे लिख देंगे प्रोडक्ट, ठीक है। तो प्रोडक्ट हो जाएगा जी टू से एम ट्वेल्व तक का, ठीक है। इस टाइप से ये आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम आगे बात करें तो यहाँ पे आगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, बीस नंबर क्वेश्चन, एम एस एक्सेल में रिप्लेस करने की शॉर्टकट की क्या है। तो जो एम एस एक्सेल है उसमें रिप्लेस करने की शॉर्टकट की कौन सी होगी, तो कंट्रोल प्लस एच इसमें जो है वो रिप्लेस करने की शॉर्टकट की होगी। अब आपको जैसे रिप्लेस करना है कोई चीज़ उसमें, तो आप कंट्रोल प्लस एच करेंगे तो एक जो है वो पॉपअप डायलॉग बॉक्स इस टाइप से एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसमें बहुत सारी जो है वो आपके पास डाटा रहेंगे, तो जो भी आपको इसमें चेंज करना है, रिप्लेस करना है, वो आप उसमें से चूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम आगे बात करें तो आगे इसमें है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन। अब मैं बात करूँगी यहाँ पे कुछ न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, तो ये जो है प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर से ही मैंने लिए हुए हैं, तो आप इसे ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पर है क्या दिखाई देगा जब हम एक्सेल formula equal round 2.15 और 1 किसी सेल में इंटर करते हैं, तो इसमें आपको क्या दिखाई देगा, जैसे इक्वल लिखा हुआ है, यहाँ पे राउंड लिखा हुआ है और यहाँ पे ये जो है लिखा हुआ है 2.15 और 1। तो इसमें आपको जो है वो राइट आंसर आपका कौन सा होगा इनमें से, राउंड, मतलब इसमें आपको क्या करना है, राउंड फिगर करना है। तो 2.15 को राउंड फिगर, इसका राउंड जो नंबर होगा वो चाहिए हमें, लेकिन कितने तक यहाँ पे क्या होगा, वन वन डिजिट तक। आपको पता है इसमें क्या होगा, पॉइंट के बाद अगर यहाँ पे जैसे 2.15 लिखा हुआ है ये नंबर, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है वन वन, मतलब इसका ये हुआ कि ये आपका कोई नंबर है या वैल्यू है ये कोई, और यहाँ पे क्या है डिजिट, डिजिट नंबर, ये एक आपका नंबर है और ये क्या है डिजिट नंबर के कितने तक हमें इसमें राउंड फिगर चाहिए। तो 2.15 यहाँ नंबर है। इसमें अगर हम बात करें तो ये हमारा नंबर है और जो कॉमा के बाद वन है वो क्या है नंबर डिजिट, यानी कि एक डिजिट तक हमें इस नंबर को जो है वो राउंड फिगर इसका चाहिए। तो 2.15 का क्या होगा, तो यहाँ पे सिंपली जो 2.15 का राइट आंसर होगा आपका वो क्या हो जाएगा, 2 पॉइंट यहाँ पर क्या हो जाएगा 2, मतलब ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कैसे हुआ ये, तो वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपका क्या है 2.15 है और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है ये 1 लिखा हुआ है, मतलब कि एक डिजिट तक हमें इसे करेक्ट करना है। तो 2 पॉइंट और वन फाइव ये दो डिजिट हैं, हमें एक डिजिट तक सही करना है, तो यहाँ पर वन है। और जब आपको पता है कि कोई भी जो पॉइंट के बाद अगर कोई नंबर है वो फाइव या फाइव से ज़्यादा है तो वो एक नंबर अपना आगे वाले नंबर को दे देता है। तो ये जो है ये अपना एक नंबर किसी शिफ्ट करेगा वन को, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टू, तो यहाँ पे टू पॉइंट टू हो जाएगा। और फाइव डिजिट को हमें क्योंकि नहीं लिखना है, क्योंकि हमें एक डिजिट तक राउंड फिगर चाहिए था, तो टू पॉइंट टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब इसी टाइप से हम आगे बात करें ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की। ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में देखे भी गए हैं। इस टाइप से ये न्यूमेरिकल वैल्यू पूछ लेते हैं, कभी सम वगैरह के भी पूछ लेते हैं कि इक्वल सम है ना, और जो वैल्यू है सेल वैल्यू है वो यहाँ पे टू लिख दी, यहाँ पे थ्री, तो इनका जो सम है वो कितना आएगा। अगर उन्हें इजी बनाने या प्रोडक्ट पूछ लें, है ना, कि इक्वल यहाँ पे सम लिखा, इक्वल प्रोडक्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है टू कॉमा थ्री, तो इनका प्रोडक्ट कितना आएगा, तो कितना हो जाएगा थ्री, क्योंकि प्रोडक्ट लिखा हुआ है तो आप यहाँ पे इक्वल प्रोडक्ट लगा के फॉर्मूला लगा हुआ है तो सिक्स आ जाएगा, ठीक है।
अब हम यहाँ पे बात करें क्या दिखाई देगा जब हम एक्सेल फॉर्मूला इक्वल राउंड, अब क्या आ गया है 123.73 लिखा हुआ है और ये उसके बाद क्या है, कॉमा के बाद वन किसी सेल में एंटर करते हैं। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो हमें पता है क्या है कि इक्वल राउंड, उसके बाद हमें नंबर देखना है और नंबर के बाद जो कॉमा लगा हुआ है वो क्या है नंबर डिजिट, कि हमें कितने डिजिट तक उसको जो है वो राउंड अप करना है। तो यहाँ पे क्या होगा 123 तो हम लेंगे ही और साथ में हम क्या लेंगे इसका राउंड फिगर एक डिजिट तक, तो एक डिजिट क्या है सेवन, तो यहाँ पे पॉइंट के बाद क्या आएगा, अब देखिए जो सेवन है उसके बाद क्या है थ्री, थ्री क्या है ये लेस देन है किससे, फाइव से लेस देन है, है ना। थ्री क्या है जो है वो लेस देन है किससे, फाइव से। तो यहाँ पे क्या है ये अपना एक नंबर इसको जो है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं करेगी, तो यहाँ पर जो है वो यहाँ सेवन का सेवन आ जाएगा और एक डिजिट तक ये जो है राउंड फिगर आपका करेक्ट हो गया। तो 123.7, तो ऑप्शन नंबर सी आप देखेंगे तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से इसको करना होता है, तो ये आप याद रखना, इसमें मतलब कि छोटी सी मिस्टेक से बहुत बड़ी गलती इसमें हो सकती है, ठीक। अब आगे हम बात करें यहाँ पर, तो अभी हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस की बात करेंगे जो आपके एम एस एक्सेल 2013 से हैं। अभी जो चल रहा है करंट में वो मतलब कि 2007 पर बहुत लोग वर्क करते हैं और बहुत लोग 2000 जो है वो 13 पर बात करते हैं, ठीक है। अभी जो 2016 है वो नया वर्जन है और ज़्यादा लेटेस्ट, तो वो अभी नहीं चल रहा है हालांकि, तो 2007 और 13 इंपॉर्टेंट है। तो मैं टू थाउजेंड थर्टीन के कुछ जो क्वेश्चंस हैं इनमें वो मैं बता दे रही हूँ कि इसकी शॉर्टकट कीज़ वगैरह कौन सी हैं, क्योंकि जो लेटेस्ट में चलते हैं उनके बारे में थोड़ा सा पूछ लेते हैं। तो यहाँ पे देखें एम एस एक्सेल 2013 में इटैलिक फॉर्मेटिंग लागू करने या हटाने के लिए कुंजी एक साथ में दबाएं, मतलब कि टू अप्लाई और remove italic formatting in M S Excel. M S Excel में आप कोई भी डाटा टाइप कर रहे हैं सपोज किसी सेल में और आपको इसको इटैलिक फॉर्मेट में चाहिए है, तो आप इसके लिए आपको मतलब कि इटैलिक फॉर्मेट में आपको चाहिए या हटाना है, अगर इटैलिक फॉर्मेट में फॉन्ट में लिख रहे हैं तो आप उसके लिए कौन सी की को प्रेस करेंगे, तो इसमें जो आप की प्रेस करेंगे वो हो जाएगी यहाँ पे कंट्रोल प्लस थ्री, ठीक है। आप कंट्रोल प्लस थ्री प्रेस करेंगे तो जो है वो है इटैलिक फॉर्मेट में वर्ड टाइप होने लगेंगे, और अगर इटैलिक फॉर्मेट में टाइप हो रहे हैं तो आपको नॉन इटैलिक चाहिए तो आप फिर से कंट्रोल प्लस थ्री प्रेस कर देंगे तो वो रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं आगे सेकंड क्वेश्चन की, तो इसमें क्या है एम एस एक्सेल 2013 में अंडरलाइन फॉर्मेटिंग लागू करने, तो आप देखते हैं अंडरलाइन जैसे हमें कोई वर्ड लिखा है मैंने, तो यहाँ पे जैसे हमने लिखा है ये, तो मुझे इसे अंडरलाइन करना है, तो अंडरलाइन करने या अंडरलाइन को रिमूव करने के लिए हम यहाँ पे जो है वो कौन सी कुंजी को एक साथ दबाते हैं, तो यहाँ पर जो होगा वो होगा कंट्रोल प्लस फोर। हम कंट्रोल प्लस फोर प्रेस करें तो इससे क्या होगा कि जो हमने वर्ड टाइप किए हैं किसी भी सेल वगैरह में तो उसको हम अंडरलाइन कर सकते हैं और उसको अंडरलाइन को रिमूव भी कर सकते हैं इससे, ठीक है। अब आगे अगर हम बात करें यहाँ पर तो यह ऑप्शन क्वेश्चन सी हम देखें थर्ड, तो यहाँ पे है एम एस एक्सेल 2013 में फॉर्मेट सेल मेन्यू प्रदर्शित करने के लिए कीबोर्ड पर एक साथ कुंजी दबाएं। तो to display the format cell menu in M S Excel 2013 press key together. तो एम एस एक्सेल में 2013 में format cell format cell menu आपने देखा होगा उसमें है ना, तो वो अगर हमें प्रदर्शित करना है, हमें कीबोर्ड का यूज नहीं कर, मतलब कि हमें माउस से फॉर्मेटिंग सेल मेन्यू पर नहीं जाना है, तो हम डायरेक्ट क्या करेंगे, हम जो है वो प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस वन। दो कंट्रोल प्लस वन हम जैसे ही प्रेस करते हैं तो एक हमारे सामने एक जो डायलॉग बॉक्स, एक मतलब कि बॉक्स ओपन हो जाता है और ये जो है इसमें जो है फॉर्मेटिंग जो सेल मेन्यू उसके जो भी डाटा रहते हैं वो सारे यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। फिर हम उनमें से चूज़ कर लेते हैं जो हमें देखना होता है, ठीक है। इस टाइप से ये जो है वो चार्ट खुल जाता है। अब यहाँ पे हम बात करें आगे तो एम एस एक्सेल में नई वर्कशीट सम्मिलित करने के लिए कुंजी या कुंजी संयोजन क्या है, मतलब कि what is the key combination to insert a new worksheet in M S Excel. M S Excel में जैसे आपको आपने बाय डिफ़ॉल्ट तीन वर्कशीट होती हैं, अब आपको उसके बाद तीन के बाद और चाहिए तो आप कौन सी जो है की का बट की को यूज़ करेंगे, कौन से बटन को प्रेस करेंगे। तो इसमें जो है वो आप करेंगे शिफ्ट प्लस एफ इलेवन। जैसे ही आप शिफ्ट प्लस F F eleven करते हैं तो एक विंडो जनरेट मतलब कि आपके सामने जो है जो वर्क सीट के लिए एक जो है वो चार्ट खुल जाता है। तो इसमें से बहुत सारे जो है वो मेन्यू रहते हैं, तो आप इसमें जैसे वर्क सीट यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप वर्क सीट पर सिंपली क्लिक करके जो है वो वर्क सीट को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इंसर्ट आपको अगर नई जो है वर्क सीट इंसर्ट करनी है, न्यू वर्क सीट, तो आप शिफ्ट प्लस एफ इलेवन की का यूज़ करेंगे। इस टाइप से आपको याद रखने हैं। तो इस टाइप से जो पूरे क्वेश्चन से रिलेटेड एम एस एक्सेल से वो मैंने बता दिए हैं। तो आप लोगों को वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। आपके जो क्वेश्चन मैंने बताए इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम पेपर में पूछे जाते हैं। और इसकी जो जो ये जो वीडियो है इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में इसकी पीडीएफ भी अवेलेबल रहेगी, तो पीडीएफ लिंक भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं इसकी PDF. Thanks for watching my videos, please like share and subscribe. Thank you.